नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है YouTube channel educational iceage में। इसमें हमारी सीरीज चल रही है संडे समेरी। आइए आज की संडे समेरी में हम पढ़ेंगे सामाजिक व धार्मिक पुनर्जागरण। जैसा कि लगभग सौ वर्ष जब गुलामी के हो गए, अंग्रेज़ों की गुलामी के, तो उस समय हमारे देश की कह सकते हैं आर्थिक, धार्मिक सारी की सारी स्थिति चौपट हो गई थी पूरी तरह से। तो उस दौरान कई ऐसे आंदोलन हुए या फिर कह सकते हैं कुछ ऐसी संस्थाएं हुई जिन्होंने बहुत अच्छी तरह से इसको वापस से प्रतिस्थापित करने का प्रयास किया। सबसे पहले ब्रह्म समाज, फिर आर्य समाज, इसके बाद रामकृष्ण मिशन विवेकानंद जी द्वारा शुरू किया गया और theosophical society अंत में आई, जिसने काफ़ी अच्छा प्रयास किया और वर्तमान तक ये जुड़ी हुई है और अच्छा इसका कार्य चल रहा है। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे, इसकी स्थापना हुई थी 17 नवंबर 1875 को न्यूयॉर्क में। इसके जो प्रारंभिक केंद्र था वो न्यूयॉर्क था और स्थापना करने वाली थी रूसी महिला हेलन पेट्रोवना ब्लावेट्स्की और उनके साथ में थे एक अमरीकी Colonel Henry Steel Olcott. इन दोनों ने मिलकर के इसकी शुरुआत की थी। आरंभिक में इसमें केवल 16 सदस्य थे, जिनमें ग्रामोफोन के आविष्कारक थॉमस एडिसन, वैसे पूरा नाम इनका थॉमस अल्वा एडिसन था, इन्होंने ये 16 सदस्यों ने मिलकर के सबसे पहले ये संस्था शुरू की थी theosophical society. अठारह में मुख्यालय न्यूयॉर्क से मुंबई आ गया था। कब आया था? अठारह ईस्वी में ये न्यूयॉर्क से पहले स्थापना हुई थी न्यूयॉर्क में और फिर ये आ गया मुंबई में। और मुख्य इनका मुख्य पत्र यानी इनका जो आ, कह सकते हैं हम एजेंडा या फिर जो ये पहले सबसे पहले अपना विधान पत्र निकालते हैं वो था इनका थियोसॉफिस्ट। अब शुरुआत में क्या हुआ, सबसे पहले इसकी शुरुआत की थी मैडम ब्लावेट्स्की द्वारा, यानी इस मुखपत्र की शुरुआत मैडम ब्लावेट्स्की द्वारा हुई थी। अठारह ईस्वी में प्रधान कार्यालय अड्यार चेन्नई में चला गया। सबसे पहले तो कहाँ था इसका, न्यूयॉर्क से आया मुंबई और मुंबई से आया चेन्नई। इसके बाद बर्ट्रम कैटले इसके प्रथम अध्यक्ष बने। उस समय इस पद को कहा गया था प्रधानमंत्री, यानी इस संस्था के जो अध्यक्ष को जब ये आ गई संस्था अड्यार चेन्नई में तो इसे कहा गया था प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष को। और अठारह ईस्वी में राष्ट्रीय शाखा का प्रधान कार्यालय इनका चला गया वाराणसी में।
वाराणसी में स्थापित हो गया। और 8 मई अठारह सौ इक्यानवे को मैडम ब्लावेट्स्की की मृत्यु हो गई। 1907 में 17 फरवरी 1907 को कर्नल ऑलकॉट का भी निधन हो गया। इसके बाद इसमें theosophical society में हम देखते हैं राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय आध्यात्मिक संस्था है ये। इसके मतलब इनकी जो विचारधारा थी वो आध्यात्मिक थी। आध्यात्मिक में भी सभी धर्मों के समान रूप से, और इन्होंने क्या किया था, एक तरह से सभी धर्मों से सार रूप को ग्रहण किया था। यानी जैसे आपने पढ़ा होगा, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, पूरा दोहा आपको भी याद है। आ, फिर हम देखते हैं इसमें थियोसॉफी जो शब्द है, इनका जो ये सोसाइटी का नामकरण है थियोसॉफिकल, इस शब्द है ये ग्रीक भाषा का है। कौन सी? ग्रीक भाषा का है, जिसमें थियोस और सोफिया ये दो शब्द जुड़े हुए हैं। और इसके बाद इसका जो विशेष बात है कि ये अभी जो हमने कहा था कि कई धर्मों से सार रूप में ग्रहण किया गया, एक विशेष कह सकते हैं इनका मुख्य आधार, यानी हिंदू धर्म से ली गई थी ब्रह्म विद्या, ईसाई धर्म से नोस्टिसिज्म और इस्लाम धर्म से इस्लाम धर्म से सूफीज्म। यानी काफ़ी कुछ लचीलापन लिए हुए अपने आप में सुधार करने की गुंजाइश रखे हुए था ये संस्था। और इनका भी अब तक जितनी भी सोसाइटी हुई थी, इन सब का जितने भी पुनर्जागरण के कार्य हुए थे, इनमें ब्रह्म समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, उसी तरह से theosophical society का भी यही मुख्य बात थी कि भेदभाव को माने बिना मानव जाति को मातृत्व का केंद्र बनाना, यानी कि सबसे पहले मानव सेवा है, उसके बाद सारे कार्य। मानव सेवा में अपने माता पिता की सेवा कहिए या फिर जिसको आवश्यकता है आपके सहयोग की। अब देखते हैं हम इनका जो आदर्श वाक्य था वो था सत्य से श्रेष्ठ कोई धर्म नहीं है। वास्तव में यदि देखा जाए तो वास्तव में बहुत अच्छा वाक्य था इनका। फिर हमें इसमें जानने को मिलता है कि theosophical society के जो अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, सबसे पहले थे Colonel Henry Steel Olcott, जो इनके स्थापना में भी साथ में थे, हेलन पेट्रोवना ब्लावेट्स्की मैडम के साथ में वो इसके पहले अध्यक्ष बने थे ऑलकॉट 1875 से 1907। दूसरी बनी थी Dr. Annie Besant, जो कांग्रेस के नरम दल और गरम दल को मिलाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इन्होंने। और महत्वपूर्ण बात है कि Dr. Annie Besant को कहा जाता था डायमंड सोल, यानी एक सबसे बहुत अच्छी पवित्र आत्मा।
उन्नीस अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने धर्म संसद में, जो हमने विवेकानंद वाला पढ़ा था रामकृष्ण मिशन, उसमें भी हमने देखा था कि वो विवेकानंद ने धर्म संसद में अपना भाषण दिया था जो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हुआ था, उसमें भी इस सोसाइटी का इन्होंने नेतृत्व किया था, theosophical society का भी नेतृत्व इन्होंने किया था Dr. Annie Besant ने। बहुत ही एक तरह से कह सकते हैं रॉयल लेडी थी, बहुत ही अच्छा इनको काफ़ी नॉलेज था। फिर इन्होंने बाद में अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में बनारस में केंद्रीय हिंदू विद्यालय या कॉलेज की स्थापना की थी। बाद में पंडित मदन मोहन मालवीय ने उसको प्रयास करके हिंदू विश्वविद्यालय या बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के नाम से आ, करवाया था। और एक और बात, 1918 ईस्वी में इंडियन स्काउट मूवमेंट की प्रारंभ भी Dr. Annie Besant के सहयोग से ही हुआ था, यानी काफ़ी महत्वपूर्ण रहे थे इनके कार्य। और हम देखते हैं कि 1 सितंबर 1916 को इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना भी की थी, जिसने स्वशासन के लिए अपना आंदोलन चलाया था। और फिर इनकी 21 सितंबर 1933 को मृत्यु हो गई थी, यानी देहांत हो गया था। इनके बाद बने थे डॉक्टर जॉर्ज एस अरुंडेल, जो 1934 से 1945 तक रहे थे। फिर बने सी जिनराज दासा, जो 1946 से उन्नीस सौ तिरपन, श्री एन श्री राम उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ तिहत्तर तक, और फिर इनके छठे अध्यक्ष थे जॉन कॉट्स। ये जॉन कॉट्स उन्नीस सौ तिहत्तर से और उन्नीस सौ उन्यासी तक रहे। और अभी वर्तमान में इसका अपडेट यहीं तक है हमारे पास कि राधा बर्नियर, श्रीमती राधा बर्नियर 1980 से कंटिन्यूड इसकी अध्यक्ष हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.